यूज़ कहीं इधर उधर दवाइयों में किया जाता है। और लाल रंग का केसर जो है प्योर लाल अच्छी जो है फूल में से दूसरा केसर को निकाल करके एक जगह उसको जमा करके उसके बाद उसको गुच्छी बनाई जाती है और यहाँ पर ज़्यादातर गुच्छी ही बनाई जाती है, उसी को मार्केट में फरोख्त किया जाता है।
नमस्कार भाई, जय हिंद, वंदे मातरम। तो ये विजुअल्स मैं आपको दिखा रहा हूँ केसर की धरती लोहित मंडल पुछाल गांव से। अब पुछाल गांव बाकी चीज़ों में तो मशहूर है ही, लेकिन सबसे ज़्यादा मशहूर है इस चीज़ के लिए। ये जो आप देख रहे हैं ना, तो ये है असल में फूल केसर का। पूरे साल आप मेहनत करते हैं और इस मेहनत से मेरा मतलब है कि आप देखिए इस खेत को पहले, इसमें कोई फॉरेन एजेंट नहीं है। I mean to से कि सिर्फ केसर ही केसर दिखेगा, इसमें अदर देन केसर आपको कोई घास नहीं दिखेगी। तो आप समझ सकते हैं कि इसमें कितनी मेहनत लगती है, कितना काम होता है। और कन्वेंशनल मेथड ये है कि भाई ये सारा काम जो है फार्मर्स खुद करते हैं, तकनीक अभी इसमें कोई इस्तेमाल नहीं होती है। ऊपर वाले के रहमो करम पे काम चलता है कि बारिश होगी, किस समय होगी, कब धूप होगी। अभी तक तो बस ट्रेडिशनल मेथड ही चल रहा है। कश्मीर की तरह नहीं कि आप वहाँ पे मशीनों से काम लें, पानी का छिड़काव भी करें, केमिकल्स भी यूज़ करें, बाकी चीज़ें भी। वहाँ से क्या होता है कि केसर की शुद्धता कम हो जाती है। लेकिन kishtwar में ऐसा नहीं है, इसकी शुद्धता जो है पूरे वर्ल्ड में नंबर वन मानी जाती है। बट जीआई टैग ना होने की वजह से दिक्कतें आ रही थी, लेकिन अभी ऐसा आ रहा है कि किश्तवाड़ी केसर को भी जीआई टैग मिला है। और अभी देखो शाम का समय है, अब आप सोच रहे होंगे शाम के समय में ये सब क्यों हो रहा है। ऐसा होता है कि भाई जो सुबह लगभग पाँच या छः बजे आप उठते हैं, इन फूलों को आप चुनते हैं हाथों से, क्योंकि जैसे धूप पड़ती है तो देखो फूल की कंडीशन क्या हो जाती है। आप देखिए, ये देखिए पूरे का पूरा जो फूल जो होता है वो ये खुल जाता है, जो फ्लावर होता है, और उसके बाद दिक्कतें पैदा होती हैं, ये नीचे गिर जाता है केसर खेत के ऊपर, और इससे क्या होता है, प्योरिटी लॉस भी होता है और आपको भी दिक्कतें होती हैं, नुकसान भी होता है। और now talking about parts of flower, this one, ये देखिए भाई साहब जो मालिक है यहाँ पे खेत के, ये मेरे पीछे हैं। अब इनको गुस्सा भी आएगा, क्यों? क्योंकि लगभग लगभग दो सौ रुपये का मैं पत्ता यहाँ पे तोड़ने जा रहा हूँ, कम से कम टू हंड्रेड रुपीज़ का। ये देखिए, ये है खरा सोना जो मेरे हाथ में है, जो दिख रहा है आपको, यही है असल में केसर, जो खेत से सीधे निकल के आपके घरों तक पहुंचता है। दिल्ली, मुंबई, गुजरात और इवन की फॉरेन में भी आपको वहाँ पे पाँच लाख रुपए किलोग्राम के हिसाब से मिलता है अमेज़न के ऊपर। ये है सबसे कीमती चीज़। और होता क्या है, जब पाँच और छः बजे आप ये फूल चुन के निकल जाते हैं, उसके बाद ना ग्यारह से बारह बजे तक और एक बार आपको अपने खेत में आके नजर मारनी है। क्यों? कुछ ऐसे भी होते हैं जो ज़मीन में गड़े होते हैं और एक दो घंटे के अंदर वो ऊपर आ जाते हैं, ताकि हम इस फूल को निकाल सकें यहाँ से। अब ये पार्ट वन है, ये रख दिया मैंने दो सौ रुपये नीचे। अब देखिए दूसरा एजेंट, ये ये है भाई साहब, ये जो येलो येलोइश पार्ट आप देख रहे हैं ना, ये किलोग्राम के हिसाब से बिकता है। पाँच हज़ार रुपये से लेकर कहीं दस हज़ार भी रेट चला जाता है, कहीं तीन हज़ार ही आ जाता है, बिकॉज़ रेट अभी फिक्स नहीं हुआ गवर्नमेंट की तरफ से। उसकी अलग लड़ाई है किसानों की कि गवर्नमेंट कोई रेट फिक्स नहीं कर रही है कि भाई इतने पे खरीदा जाएगा, इतने पे बेचा जाएगा, वेंडर्स अपनी मर्जी से कर रहे हैं। तो येलोइश पार्ट जो है ये किलोग्राम के हिसाब से बिकता है। अब आई बात पार्ट थ्री की। अब आप बोलेंगे पार्ट थ्री क्या है? पार्ट थ्री में आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए, मैं पहले फूल को निकालने की आपको टेक्निक बताता हूँ। ये देखिए, दिस मतलब तीन फिंगर से इसको खींचा, ये बाहर आ गया। ये देखिए, अब क्या होता है ना कि जो बेईमानी वाले लोग हैं वो इससे भी नीचे फूल को खींचते हैं और ये वाली डंडी, ये ये वाली डंडी मिक्स करके आपको बेचते हैं आपके केसर के अंदर, और आप कह रहे हैं कि शायद यही कि ये सूख के बिल्कुल इस तरह का हो जाता है कुछ, ये वाइटिश वाइटिश। तो इसको भी ऐड करके किस वाले में ज़्यादा, ये जो येलो वाला पट्टा है ना इसमें, या तो फिर जो ये केसरिया है इसके अंदर डाल के आपको बेचते हैं, बट ऐसा नहीं होना चाहिए, ऐसा नहीं होता, ये इम्प्योर माना जाता है। फूल जो है आपका वो प्रॉपर ये है और उसके नीचे आपका ये आ गया, और टू और थर्ड पार्ट ये जो होता है आउटर पार्ट, इसको भी एज एन मेडिसिन आजकल यूज़ किया जाता है, इवन के धार्मिक कामों में भी यूज़ होता है, और ये भी मेडिसिनल प्लांट है और ये थोक के भाव बिकता है, इवन कि किलो क्या किलो क्या रेट आजकल बना रखा है इसका, बट पहले तो लोग ऐसे ही ले जाते थे यहाँ से। ये रही फ्लावर की कंडीशनिंग। अब खेत का आपको सीक्वेंस दिखा देता हूँ। ये देखिए, ये जो केसर है, बहुत लोग मुझे ऐसे भी फ्रेंड्स हैं ना आउट ऑफ स्टेट में, वो कहते हैं कि इससे बड़े बड़े पेड़ होते हैं। ऐसा पेड़ वेड़ कुछ नहीं होता है। ये देखिए छोटे छोटे फ्लावर्स होते हैं, और शाम के टाइम पाँच या छः बजे, चार बजे आपने नज़र मारनी अपने खेत में कि कल का मौसम कैसा रहेगा, सुहावना रहेगा या ख़राब रहेगा। आई मीन टू से कि आपके खेत में कल फूल निकलेंगे या नहीं, वो शाम को पाँच बजे डिसाइड हो जाता है। जैसे कि ये देखिए फूल अभी पूरा बाहर नहीं आया, अगर मैं इसको छेड़ूंगा तो भाई साहब जो मालिक है यहाँ पे अरुण जी, ये बुरा मान जाएंगे, कहेंगे भाई दो सौ का नुकसान पहले, दो सौ का बाद में, और मेरे पास अभी है भी नहीं। तो ये एक्सपेक्टेड है कल मॉर्निंग में पाँच बजे फूल बिल्कुल ऊपर आ जाएगा और ज़्यादा धूप लगने से पहले इसको निकाल लेना है, तो आपका खरा सोना आपके हाथों में आ जाएगा। ये देखिए खेत की कंडीशनिंग देखिए, सफाई देखिए और रो देखिए। श्रीनगर में ऐसा नहीं होता है, वहाँ पर रोइंग जो होती है, इसकी जो बीज लगने की प्रक्रिया होती है वो बहुत अलग है, बहुत ज़्यादा अलग। और हम जो फूलों को खोलते हैं, इस तरीके का काम करते हैं, वो हाथों से होता है। वहाँ पे कहीं पानी वानी का इस्तेमाल भी होता है और वो महंगा भी बेचते हैं, बिकॉज़ कश्मीर का हवा बना के रखा हुआ है इन्होंने केसर का। ये देखिए फुल ब्लूमिंग है इसकी। आज सुबह इसको नहीं उठाया गया यहाँ से, तो ये ख़राब होने की कगार पे आ गए, बिकॉज़ इसको ज़्यादा धूप लगती है तो ये ख़राब हो जाता है इसमें, बिकॉज़ इसकी धूप लगाने का भी एक समय होता है, पाँच या सात दिन। ये देखिए पूरा फूल यहाँ से निकला, ये देखो जितना आप इसको खींच सकेंगे उतनी आपकी तार जो है केसर की वो लंबी आएगी। ये फूल मैं फिलहाल रख लेता हूँ, दो सौ का खर्चा भी होना चाहिए व्लॉग बनाने का। तो फुल ब्लूमिंग जो है अपर पुछाल kishtwar के एडमिनिस्ट्रेशन को भी बार बार लोग रिक्वेस्ट करते हैं कि आइए देखिए कब तक ट्रेडिशनल मेथड से काम होता रहेगा। अभी तो ऑर्गेनिक ही मान लीजिए आप इसको। ये पूरे के पूरे खेत जो है, जो हमारा भी अपना भी, आप एक नहीं कहिएगा मैं दूसरे के खेत में बना रहा हूँ, हमारा जो अपना खेत है उसमें क्या है कि वो हमने इसी साल बीजा है। तो इस साल जो खेत बीजा जाएगा तो आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि उसके फ्लावर्स कम आएंगे। थर्ड ईयर जो होता है ना इसमें, तब आप इसको निकाल लेते हैं और थर्ड ईयर में आप एक्सपेक्ट करते हैं कि भाई मेरी फसल जो है वो ज़्यादा आएगी, या उनकी बहुत ज़्यादा भी आती है, डिपेंड्स अपॉन योर एरिया और आपने कंडीशनिंग खेत की कैसे रखी। देखिए प्रणाम है ऐसे किसान को, ये देखिए वो किसान मैं ही हूँ <laughs> जिसने ऐसी कंडीशनिंग कर रखी खेत की। देखिए बिल्कुल मिट्टी जैसे आप गमले में लगाते हैं ना, इस तरह की मिट्टी होनी चाहिए, ये बिल्कुल क्लियर। बिकॉज ये देखिए कितना सॉफ्ट फूल है, ये देखिए इस सॉफ्ट फूल को इधर मिट्टी से बाहर आने के लिए ना कोई तकलीफ नहीं होनी चाहिए, तो उसके लिए मिट्टी आपकी ये होनी चाहिए, बस ये। ये सुना आपने देखा होगा कभी चूहे को खेतों में से जब मिट्टी निकालता है तो कैसी मिट्टी होती है वो, उस तरह की मिट्टी। ये देखिए कंडीशनिंग, और ये सारा का सारा काम हाथों से हो रहा है। देखो ट्रैक्टर आके यहाँ काम नहीं कर रहा, कुदाली से काम होता है, बाकी चीज़ें भी हमारे जो ट्रेडिशनल औजार होते हैं ना, इक्विपमेंट्स, उससे हम काम लेते हैं। अब ये देखिए एक भाई साहब हैं, ये जो किसान ही हैं ये पे हमारे भाई साहब, इन्होंने क्या है खेती कंडीशन बहुत ख़राब कर रखी है। यहाँ पे इन्होंने जौ या गेहूं पहले लगाया था और तुरंत बाद केसर लगा दिया, तो ही कुड नॉट एक्सपेक्ट कि इनको इस बार कुछ निकलने वाला है। जीरो जीरो बटा सन्नाटा नील। फिर क्या करेंगे ये भाई साहब, बोलेंगे हाँ खत्म होगा क्या सर, गवर्नमेंट कुछ नहीं कर रही है। गवर्नमेंट क्या करेगी, पहले हाथों की वर्जिश तो कर ली। देखिए इनके खेत में घास, अगर सुनेंगे मेरे खेत में आया था तो टांगे तोड़ देंगे मेरी। ये पूरा एरिया जो है महाभारत के हिसाब से इसको कहते थे लोहित मंडल। ये एरिया आपका नीचे मत्ता से लेकर बैक साइड में हिडाल और उधर से नीचे पूरा पुछाल तक। लोहित क्या होता है, लोहित का मतलब है संस्कृत में केसर, तो लोहित मंडल कहा गया है इसको हमारे पुराणों में भी। तो कष्टवाटा से kishtwar, kishtwar अब आ गया, kishtwar नाम प्रचलित हो गया। पहले कश्यप ऋषि, पहले कश्यप मर, उसके बाद कष्टवाटा, उसके बाद kishtwar. ऐसी चीज़ें एवोल्यूशन तो होता ही है। ये देखिए ये खेत जो है इसमें एक दिक्कत आ गई, आपको बताता हूँ मैं। ये वाला जो कंडीशनिंग बेस्ट है, बट ऊपर से क्या है ना, ये देखो ये ड्राई हो गया है। इसको इनको चाहिए था, हमारे यहाँ एक और इक्विपमेंट आता है, अब मेरा नाम भूल रहा हूँ उसका, उसके ऐसे दांत बने होते हैं इस तरह से, वो क्या कर देता है कि थिनिंग कर देता है मिट्टी की। जैसे ही थिनिंग हो गई तो फसल एक्सपेक्ट हो सकती है। अब मैं इनको बताऊंगा जाके, ये हमारे अपने ही है, तो भाई साहब जरा खेत में भी नज़र मारिए, ठेके में कम। तो ये था एक व्लॉग आपकी जानकारी के लिए। पूरा आपने इसको देखा होगा, एक्सपेक्ट किया होगा मैंने। ज़्यादा से ज़्यादा आपको शेयर करना है, और डायरेक्ट अगर आपको केसर चाहिए खेतों वाला प्योर, तो हमें कमेंट बॉक्स में लिखना है, हमें इनबॉक्स में लिखना है। और अरुण जी का धन्यवाद करना है, क्योंकि देखो हमारे भाई बंधु तो ये हैं ही, और साथ साथ में हमारे खेत भी साथ साथ में हैं। तो अब ये है कि ये ज़रा किस्मत वाले इस बार ज़्यादा निकले, इनको फूल बहुत ज़्यादा निकल रहे हैं। तो इस बार इस बार करोड़पति एक्सपेक्टेड है। ये कह रहे हैं कि इस बार डिस्काउंट भी दूंगा मैं। अगर लोग पाँच हज़ार का पर टेन ग्राम लेंगे तो ये चार हज़ार चार सौ निन्यानवे बेचेंगे, है ना भाई साहब?
बिल्कुल बिल्कुल सही।
तो एक्सपेक्टेड है ना इस बार?
बिल्कुल सर।
ठीक है भैया, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। सभी दर्शकों का भी यूट्यूब पर वीडियो है, फेसबुक पर वीडियो है, शेयर करो ज़्यादा से ज़्यादा, कॉन्टैक्ट करो, कमेंट बॉक्स में लिखो कितना चाहिए, एक किलो, पाँच किलो, दस किलो, ले लो भाई, ले लो भाई, ले लो भाई। ये देखो पूरे खेत केसर के हैं कम्प्लीटली। कश्मीर से कहीं ज़्यादा सुहावना मौसम, और मौसम इसमें मॉडरेट चाहिए, ये आपके घरों में नहीं लगेगा। यहाँ से मिट्टी लोगे एक बार, एक बार फसल आएगी, दूसरी बार नहीं लगेगा। अब साइंटिफिक मेथड्स भी आ गए हैं, बट वो नहीं चलता, हमने ट्राई करके छोड़ दिया ये चीज़। तो खूबसूरत kishtwar की वादी।